अस्सलाम वालेकुम। आज के वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कैसे फाइव जी राउटर अनलॉक कर सकते हैं। आप भी कर सकते हैं और इसके लिए पेड है, लेकिन ये अच्छा तरीका है। आपका राउटर ऐसे तो बहुत सारे राउटर है अनलॉक नहीं होता, लेकिन बहुत सारे हो भी जाता है। तो इसके लिए पहले आपको राउटर में कोई पावर ऑन नहीं करना है, पहले इसमें कोई दूसरा सिम लगाना है। मेरा राउटर है Zain का, लेकिन मैं एस टी सी सिम पहले उसमें डालना है और इसमें डाटा भी रहना चाहिए, क्योंकि अपडेट आएगा तो अपडेट करना है। फिर सिम लगाने के बाद उसका जो पावर केबल है ना वो लगाना है। पावर केबल लगा के उसको पावर ऑन करना है, फिर इंतजार करना है ये ऑनलाइन हो। तो ऑनलाइन होने के बाद मैं कम केबल से कनेक्ट कर रहा हूँ मेरे लैपटॉप के साथ। आप कर सकते हैं कोई वायरलेस पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, इसके लिए दिक्कत नहीं है। फिर कंप्यूटर में जाना है, तो मैं वायरलेस से कनेक्ट केबल से कनेक्ट किया, इसलिए मैं केबल का इंतजार कर रहा हूँ वो इधर आ जाए। हाँ, आ गया मेरा केबल कनेक्शन। तो अभी कोई भी वेब ब्राउजर ओपन करना है, फिर इधर टाइप करना है। आपका राउटर में पीछे भी ऐसा लेयर लिखा रहेगा, जो मैं रेड कलर से सर्कल से मार्क किया वो Oppo वाईफाई डॉट कॉम लेके उसको एंटर करना है। एंटर करने के बाद वो उसमें आएगा तो आएगा तो कंटिन्यू करना, और इधर भी यूजर पासवर्ड और ये भी पीछे लिखा रहता है राउटर के पीछे, इधर लिखा है एडमिन एडमिन, तो वो भी एंटर करना है। फिर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ऐसा एक अनलॉक आएगा, डिवाइस अनलॉक, ये लॉक है, तो इसके लिए अभी इधर ही वेट करना है। वो पहले आपको पेमेंट करना पड़ेगा, फिर मैं आपको कोड देगा, फिर वो आप इस कोड इधर देगा तो हो जाएगा। तो इस प्रोसेस में थोड़ा टाइम लग जाता है। आप पेमेंट करने के बाद मैं मैं पहले आपको एम आई नंबर जो है ना वो मेरे को देना पड़ेगा, राउटर के पीछे जो रहता है वो एम आई नंबर देगा तो मैं कोड जनरेट, आप पेमेंट करेगा, फिर मैं उसको कोड जनरेट करेगा, जनरेट करके आपको देगा। ऐसे आपका मैं अभी कोड एंटर करके दिखा रहा हूँ आपको। तो ऐसे तो हर हर राउटर का डिफरेंस होता है नंबर, एक नंबर से दूसरा नहीं होगा, ऐसे तो खराब भी हो सकते है, इसलिए ट्राई नहीं करने का, वो आ, सही कोड से ट्राई करना है। तो इधर मैं कोड एंटर किया, फिर मैं अप्लाई में क्लिक करना है। हाँ, अनलॉक सक्सेसफुल हो गया। अभी थोड़ा और भी काम है तो आगे से देखना है, वीडियो स्किप नहीं करने का। तो अभी एडवांस सेटिंग में क्लिक करना है, फिर नीचे आना है, मैनेजमेंट में जाना है, तो फिर इधर रीसेट आता है, तो इधर रीसेट टू फैक्टर डिफॉल्ट में इसमें रीसेट करना है। तो दो, दो एक डेढ़ मिनट टाइम लेगा, वो रीसेट हो जाएगा राउटर।
मैं इधर थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया वीडियो, वो एक दो मिनट का टाइम ले लेता है, तो इसलिए मैं इंतजार करता रहा हूँ। हाँ, रेस्टार्ट सक्सेसफुल हो गया। अभी फिर से वो आप विंडो में क्लिक करना तो ऑटोमेटिक भी हो सकता है। फिर पहले जैसे उसको इधर चेक मार्क करके कंटिन्यू में क्लिक करना है। फिर वही admin admin password user password देकर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद इधर ही वेट करना है, फॉर एक विंडो आएगा अभी। हाँ, वो डाउनलोड आया तो इसको अभी डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड करके थोड़ा टाइम वेट करना है। डाउनलोड होके वो इंस्टॉल ऑटोमेटिक इंस्टॉल होगा। इस दफा में आठ दस मिनट कुछ भी नहीं करना है, ऐसे ही राउटर को छोड़ देना है। और इसलिए अभी जो डाउनलोड हो रहा है वो सिम पे डाटा चाहिए। और उधर ऊपर मेरे कोना पे, पे आ गया एस टी सी, मैं सिम लगाया तो एस टी सी आ गया। तो यही है तरीका।